Hello everyone, welcome back to our new vlog. कैसे हैं आप सब? I hope आप अच्छे हों एंड मैं भी ठीक हूँ। राधे राधे, ओम नमः शिवाय। तो टाइम यहाँ पे सुबह का हो गया है और सुबह का टाइम है ये, करीबन नौ बजे के बाद का टाइम है, क्योंकि मायरा और वियान स्कूल चले गए हैं। तो अभी मैं खाना मतलब लंच बनाती हूँ मायरा को और स्कूल छोड़ के आने के बाद, और वियान को खाने में बना के दिए थे। आज मैंने आलू के पराठे, नहीं सॉरी, पनीर के पराठे बनाए थे। तो और मायरा को भी पनीर का पराठा ही बना के दे दिया था। वैसे मायरा को समोसा लेकर जाना था, तो कल पनीर बना लिया था और आज भी पनीर बनाने का मन नहीं था। तो जब हस्बैंड लाते हैं ना तो थोड़ा ज़्यादा लेकर आते हैं, तो पनीर दो टाइम चलता है हमारा। तो अभी ना मैं चौलाई साफ़ कर रही हूँ। चौलाई भी बहुत सारी लेकर आए थे ये। वैसे तो गर्मी है, चौलाई जो है नहीं खानी चाहिए, गर्म होती है, लेकिन कभी कभार तो चल जाती है। और ये चीज़ें ना ज़्यादा तो सर्दियों में ही अच्छी लगती हैं और मिलती भी सर्दियों में ही हैं, लेकिन गर्मियों में भी कभी कभार ऐसी चीज़ें मिल जाती है ना, तो एक वो सब्ज़ी जो हम खा रहे होते हैं ना, वो ये हरी सब्ज़ी होती है, वही अपने घिया, तोरी, बैंगन, तो ये सब चीज़ों से ना बोर हो जाते हैं। तो ऐसी सब्ज़ी मिलती है ना तो एक टेस्ट अलग हो जाता है। तो यहाँ ना बहुत टाइम लगा है मुझे ये सब करने में, और अच्छे से इसको साफ़ किया है और फिर साफ़ करके काट लिया है। और ये इसको मैं काटने के लिए ना आ, मैं विंडो के पास बैठी थी, तो वहाँ पे भी मैं काम कर रही थी और थोड़ा सा बाहर भी देख रही थी, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। लेकिन ऐसे काम करने में ना बहुत ज़्यादा टाइम जो है लग जाता है। और जैसे मेथी साफ़ करना, पालक साफ़ करना या फिर हरी पत्तेदार सब्जियाँ कोई भी साफ़ करके और काट के बनाते हैं ना, तो इसमें थोड़ा सा टाइम जाता ही है। तो पहले मैं इसका चौलाई का साग बनाने का सोच रही थी, फिर मैंने नहीं बनाया, मुझे लगा क्या पता टेस्ट अच्छा ना लगे गर्मियों में। फिर मैंने आलू और चौलाई की ऐसी सब्ज़ी बना ली है, क्योंकि थोड़ी सी मैंने उठा के रख दी है चौलाई, शायद मैं उसको जो दूसरे तरीके से बनाऊंगी, कि बहुत मोटी थी चौलाई की गड्डी थी जो, तो वो दो बार में बन जाती। और फिर जो है यहाँ पर गेस्ट आ गए थे कोई हस्बैंड से मिलने के लिए, तो थोड़ी सी चाय बना दी उनके लिए, तो वो चाय लेकर गए हैं। और उसके बाद मैं रोटी बना रही हूँ, और रोटी बनाने के साथ साथ ना मैं अपने लिए ग्रीन कॉफ़ी भी बना रही हूँ, क्योंकि ये मुझे कुछ ना कुछ ना दिन में ऐसा चाहिए होता है, ग्रीन टी, ग्रीन कॉफ़ी या फिर जीरे का पानी या सौंफ का पानी। मुझे आदत भी हो गई है अब तो।
तो सबसे पहले ना आ, मैंने भोग लगाया है और भोग लगाने के बाद ना फिर जो है सारा खाना हो जाएगा, फिर मुझे मायरा को लेने भी जाना है स्कूल। एक तो ये होता है जब मैं सुबह खाना बना लेती हूँ ना तो मेरा सात बजे तक खाना बन जाता है। और जब हस्बैंड जाते हैं ना ऑफिस सुबह ही तो मेरा सात बजे तक खाना बन जाता है, तो फिर आ, मेरा जो है मुझे टाइम निकल जाता है दिन में। और अभी क्या हो रहा है कि मैं खाना लंच जो है वो मेरा मैं मतलब दोपहर को ही बनाती हूँ दस ग्यारह बजे के आसपास। तो तब ना बस दिन ऐसे ही चला जाता है मेरा। तो पहले हस्बैंड को खाना दिया, खा के ये फिर चले जाएंगे, फिर मैं भी खा के और फटाफट से मायरा को लेकर आऊँगी और देखूँगी उसके बाद भी जो मैंने अपने और काम हैं जो मेरे में वो एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ ऐसे सोच के रखती हूँ जो ज़रूरी होते हैं और इतने भी ज़रूरी नहीं होते हैं कि उसको एक ही दम किया जाए। और वैसे भी ये ना बृहस्पतिवार का शायद व्लॉग है, तो आज कपड़े भी नहीं धुलने हैं। तो ये गद्दा है जो मैंने सिटिंग फ्लोर की जैसे सेट किया हुआ था, आप सबको पता ही है। तो इसमें थोड़ी सी ना, थोड़ी नहीं मतलब ज़्यादा सी इसमें डस्ट हो गई है और जैसे घर में भी काम चल रहा है ना तो ज़्यादा डस्ट हो गई है। तो थोड़े दिन से मुझे ये लग रहा है कि ये गंदा हो गया, और जब एक बार मन में लगता है ना कि ये गंदा हो गया, ये चीज़ गंदी हो गई, तो फिर तो ये है कि उसको हमें साफ़ करना ही है और साफ़ किए बिना चैन आएगा नहीं। तो ये मेरी कुछ हैं और गंदी सी आदतें, बिना बात की जो है मैं चीज़ों के पीछे लगी रहती हूँ और कहीं ना कहीं घर जो है अच्छे से उसको साफ़ सुथरा करने की कोशिश करती रहती हूँ। और क्या कहते हैं, वैक्यूम क्लीनर भी मैंने जो है अभी निकाला हुआ है, तो जो जो वैक्यूम क्लीनर की चीज़ें हैं उसे साफ़ होने वाली वो तो है मैं अभी कर रही हूँ। पहले भी सोफ़ा क्लीन किया, फिर मैं जो ये गद्दा जो है इसको क्लीन करूँगी, उसके बाद देखती हूँ मैं और क्या चीज़ें होंगी। वैसे सोफ़े अभी दूसरा सोफ़ा भी बचा है और इसके बाद ना ये इसको इसकी सारी धूल मिट्टी निकालने के बाद इसमें ना मैं कवर चढ़ा दूँगी। और कवर जो है मैंने पहले तो इसको कवर को उल्टा कर लिया और उल्टा करने के बाद ना इसके जो दोनों साइड के कॉर्नर है ना वहाँ पे मैंने अपने हाथों हाथ वहाँ तक पहुँचा लिए और हाथों में पहन के फिर कवर ऐसे जैसे आपको दिख रहा है वैसे इसमें मैं जो है चढ़ा दूँगी। तो ऐसे ना इजी हो जाते हैं कवर चढ़ाना। और ये कोई मैंने मार्केट से नहीं लिया है कवर, ये भी मैंने ही बनाया है। और एसी वाला जो वो होता है ना ब्लैंकेट, एसी ब्लैंकेट होता है ना, तो ये काफ़ी पुराना हो गया था हमारा। तो बस इसको ऐसे दोनों तीन साइड से मैंने सिलाई कर दी है और जब भी मुझे धोना होता है तो ये उसको उतार के ऐसे धुल देती हूँ और एक साइड से ये ओपन ही रहता है और कहीं पे भी नहीं जाता है, सरकता भी नहीं है इसका। और एसी ब्लैंकेट जो होते हैं उनका जो फैब्रिक है ना बड़ा सॉफ्ट होता है, तो अच्छा लगता है। सो मेरा यहाँ पे गद्दा जो है पूरा क्लीन हो गया। इसको उठाकर मैं अभी थोड़े दिन के लिए रख दूँगी क्योंकि अभी तो ये मुझे नहीं बिछाना है और फिर से गंदा हो जाएगा। तो वैसे भी मेरा ये देखिए यहाँ पे डस्ट कितनी निकली है इसमें गद्दे में से। वैसे भी कोई सोच नहीं सकता कि गद्दा ऐसे ऐसे क्लीन भी किया जा सकता है और उसमें से डस्ट भी निकल सकती है। तो बस ये था मेरा आज का डे रूटीन और मेरा रिस्पॉन्स, आप लोगों का रिस्पॉन्स मेरी वीडियो पर कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे पता नहीं ऐसे क्यों लगता है कि आ, मुझे अच्छा लगता है वीडियो पोस्ट करना और उसमें मैं जैसे भी मुझसे होता है, जैसे भी मुझे टाइम मिलता है या फिर आ, अभी जैसे मैं बिज़ी चल रही हूँ और उतनी चीज़ें नहीं हैं, तो फिर भी मैं जो है वीडियो पोस्ट करती हूँ। तो आप थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए और घर की हालत देखिए अब कैसी है।